हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने ही YouTube channel LGR Study Inter में। दोस्तों, आपको बता दें कि इस वीडियो सीरीज में हम क्लास ट्वेल्थ यानी कि इंटरमीडिएट बोर्ड एग्जाम के बेहतर तैयारी के लिए हिंदी 100 मार्क के महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का Chapter Wise तैयारी हम आप लोगों को करवाने वाले हैं। और अगर आप इस वीडियो सीरीज़ के सभी क्वेश्चन का तैयारी कर लेते हैं तो मैं आपको 100% गारंटी दे सकता हूं कि हिंदी 100 मार्क का एक भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आपको आपके बोर्ड एग्जाम में नहीं छूटेगा। क्योंकि दोस्तों, आपको बता दें कि इस वीडियो सीरीज़ में हम केवल वैसे क्वेश्चन को ही सेलेक्ट किए हैं जो कि आपके बोर्ड एग्जाम में बार-बार पूछे जाते हैं और आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण हैं। तो हम आशा करते हैं कि आप लोग जो है इस वीडियो सीरीज़ के सभी क्वेश्चन का तैयारी जरूर कीजिएगा। चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। आज के इस वीडियो में सबसे पहले हम लोग जो शुरुआत करेंगे चैप्टर नंबर वन से। जैसा कि यहाँ पर आप देख सकते हैं कि चैप्टर नंबर वन का जो नाम है आप लोग जानते होंगे कि क्या नाम है, बातचीत, और इसके जो लेखक है वो कौन है, बालकृष्ण भट्ट। तो इस चैप्टर से संबंधित काफ़ी महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का डिस्कशन करेंगे हम लोग, लास्ट तक जरूर देखिएगा, एक भी क्वेश्चन को स्किप नहीं कीजिएगा क्योंकि सभी क्वेश्चन जो है काफ़ी महत्वपूर्ण हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं आपके फर्स्ट महत्वपूर्ण क्वेश्चन के द्वारा पूछा जा रहा है, बालकृष्ण भट्ट किस काल के रचनाकार हैं। बालकृष्ण भट्ट जो है वो किस काल के रचनाकार हैं? तो यहाँ पर आपका डी ऑप्शन सही होगा, याद रखेंगे आधुनिक काल के। बालकृष्ण भट्ट किस काल के रचनाकार हैं? आधुनिक काल यहाँ पर आपका बिल्कुल ही सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखेंगे यहाँ पर आपके दो नंबर महत्वपूर्ण क्वेश्चन के द्वारा पूछा जा रहा है, बालकृष्ण भट्ट की रचना बातचीत क्या है। बातचीत जो है वो क्या है, एकांकी है या फिर कहानी है या फिर यात्रा संस्मरण है या फिर ललित निबंध है। तो यहाँ पर जो आपका सही आंसर होगा वो यहाँ पर आपका डी होगा, क्योंकि आपको बता दें कि दो का जो आपका सही आंसर होगा वो डी होगा, क्योंकि बातचीत जो चैप्टर है वो क्या है, ललित निबंध है। नेक्स्ट देखेंगे आपके तीन नंबर महत्वपूर्ण क्वेश्चन को पूछा जा रहा है कि बातचीत शीर्षक निबंध के निबंधकार का नाम बताएं। तो ये वेरी सिंपल क्वेश्चन है। तीन का जो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा वो आपका जो है यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ए ऑप्शन सही होगा, यानी कि बालकृष्ण भट्ट। जिस क्वेश्चन का आंसर आप लोग को पहले से पता हो तो उसका आंसर आप लोग कमेंट में लिखते चलिएगा, इससे आपका कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ेगा और आपको पता चलेगा कि कितना क्वेश्चन हम पहले से जानते थे। देखेंगे चार नंबर क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि बालकृष्ण भट्ट का जन्म कब हुआ था। बालकृष्ण भट्ट जी का जो जन्म है वो कब हुआ था? तो चार का बी ऑप्शन यहाँ पर आपका सही होगा, याद रखेंगे तेईस जून अठारह सौ चौवालीस ईस्वी में बालकृष्ण भट्ट जी का क्या हुआ था, जन्म हुआ था। और आपको बता दें कि आज यह इस वीडियो इस वीडियो सीरीज का फर्स्ट वीडियो है और इस तरह का बहुत सारा वीडियो जो है आप लोगों को मिलने वाला है, जिसमें आपको हिंदी के सभी चैप्टर का Chapter Wise तैयारी करवाया जाएगा। तो अगर आप अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं और इस वीडियो के नीचे अगर लाल रंग का सब्सक्राइब का बटन दिख रहा है तो उस पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। बगल में घंटी का निशान आएगा, उस पर क्लिक करके ऑल पर सेलेक्ट कर लीजिएगा ताकि आगे आने वाले सभी वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। चलिए देखते हैं पाँच नंबर क्वेश्चन को। पूछा जा रहा है कि बालकृष्ण भट्ट का निधन कब हुआ था। बालकृष्ण भट्ट का जो निधन है वो कब हुआ था? तो पाँच का जो यहाँ पर आपका सी ऑप्शन है बिल्कुल ही सही होगा, याद रखेंगे 20 जुलाई 1914 ईस्वी को इनका जो है निधन हो गया था। तो यहाँ पर आप जो है सी ऑप्शन याद रखेंगे 20 जुलाई 1914 ईस्वी। नेक्स्ट देखेंगे हम लोग यहाँ पर आपके सिक्स नंबर क्वेश्चन के द्वारा पूछा जा रहा है कि बालकृष्ण भट्ट का निवास स्थान कहाँ था, मतलब वो कहाँ के रहने वाले थे, ठीक है। तो छः का जो यहाँ पर आपका डी ऑप्शन है बिल्कुल सही होगा, याद रखेंगे इलाहाबाद उत्तर प्रदेश के ये रहने वाले थे। कौन? तो बालकृष्ण भट्ट। नेक्स्ट देखेंगे हम लोग जो है सात नंबर क्वेश्चन को। पूछा जा रहा है कि बालकृष्ण भट्ट ने मोटा मोटी कुल कितने निबंध लिखे थे। मोटा मोटी कहने का मतलब है लगभग, लगभग कुल कितने निबंध लिखे थे। तो सात का जो यहाँ पर आपका ए ऑप्शन है बिल्कुल ही सही होगा, याद रखेंगे लगभग वो मोटा मोटी एक हज़ार निबंध लिखे थे। आप समझ सकते हैं जो व्यक्ति एक हज़ार निबंध लिख सकते हैं वो कितने जो है क्रिएटिव होंगे। नेक्स्ट हम लोग देखेंगे यहाँ पर आपके आठ नंबर क्वेश्चन को। आठ नंबर क्वेश्चन है कि बालकृष्ण के प्रसहन का नाम बताएं। बालकृष्ण के प्रसहन का नाम आपको क्या करना है, बताना है। तो आठ का जो यहाँ पर आपका बी ऑप्शन है बिल्कुल ही सही होगा, याद रखेंगे ये तीनों, क्योंकि आपको बता दें कि यहाँ पर आपका ए ऑप्शन जो है जैसा काम वैसा परिणाम, ये भी उनका प्रसहन है। इसके बाद नई रोशनी का विष, इसके बाद जो है आचार विडंबना, ये सभी जो है यहाँ पर आपका बिल्कुल ही सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखेंगे हम लोग यहाँ पर आपके नौ नंबर क्वेश्चन को। पूछा जा रहा है कि कौन सा उपन्यास बालकृष्ण भट्ट ने नहीं लिखा था। कौन सा उपन्यास जो है बालकृष्ण भट्ट जी के द्वारा नहीं लिखा गया है? तो नौ का यहाँ पर आपका बी ऑप्शन सही होगा, याद रखेंगे अजात शत्रु। अजात शत्रु यहाँ पर आपका बिल्कुल ही सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखेंगे हम लोग जो है दस नंबर महत्वपूर्ण क्वेश्चन को। दस नंबर क्वेश्चन के द्वारा पूछा जा रहा है कि खाली जगह जगह को भरे अनेक प्रकार की, यहाँ पर आपको देखिए यहाँ पर आपको निर्देश दिया गया है कि खाली जगह को क्या करें, भरे। और आगे एक सेंटेंस है, बताया जा रहा है कि अनेक प्रकार की शक्तियाँ जो वरदान की भांति ईश्वर के ईश्वर ने मनुष्य को दी हैं। आप सभी जानते हैं कि बहुत सारा शक्ति जो है ईश्वर के द्वारा वरदान के रूप में जो है मनुष्य को क्या किया गया है, दी गई है, उसमें डॉट डॉट भी एक है, उसमें एक और कौन सा चीज़ है। तो आपके चैप्टर के अनुसार यहाँ पर आपका सी ऑप्शन सही होगा, याद रखेंगे वाक शक्ति। वाक शक्ति यहाँ पर आपका इस खाली स्थान में क्या होगा, आएगा। ये जो आपका खाली स्थान है ये वाला, इस खाली स्थान में क्या आएगा, वाक्य शक्ति। मतलब वाक्य शक्ति भी एक वरदान है। और वाक्य शक्ति का मतलब क्या होता है, वाक्य शक्ति का मतलब होता है बोलने की क्षमता। सही बात है, ईश्वर ने हमें इतना चीज़ दिया है और उसमें बोलने की क्षमता भी जो है एक जो है मनुष्य के लिए ईश्वर का एक वरदान ही है। तो इस चैप्टर के आधार पर वाक शक्ति यहाँ पर आपका बिल्कुल ही सही आंसर होगा। और इस चैप्टर का नाम ही है बातचीत। और बातचीत चैप्टर में यह बताया गया कि भाई बोलने का जो शक्ति है, जो हम बोल पा रहे हैं, इसका कितना महत्व है और इसके बिना क्या हो सकता है और क्या नहीं हो सकता है, सारा जो है विशेषता इस चैप्टर में आपको बताया गया है। चलिए देखते हैं हम नेक्स्ट जो है आपके ग्यारह नंबर क्वेश्चन को। ग्यारह नंबर क्वेश्चन के द्वारा पूछा जा रहा है कि एडिसन का मत क्या है। एडिसन जो व्यक्ति थे उनका कहना क्या था, उनका मत क्या था, उनका सोच क्या था। तो ग्यारह का बी ऑप्शन आपका सही होगा, याद रखेंगे असल बातचीत सिर्फ दो व्यक्तियों में हो सकती है, ये आप उनका क्या था, कहना था कि इनका, तो एडिसन का। नेक्स्ट देखेंगे हम लोग जो है बारह नंबर क्वेश्चन को। बारह नंबर क्वेश्चन है कि बातचीत शीर्षक निबंध किस विधा की रचना है। बातचीत शीर्षक जो निबंध है वो किस विधा की रचना है। तो बारह का जो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा वो ए होगा, डैट मीन्स याद रखेंगे निबंध है। यह क्या है, निबंध है। तो इस तरह से आपका फर्स्ट चैप्टर कंप्लीट होता है। फर्स्ट चैप्टर से अगर आप इतना क्वेश्चन तैयार रखते हैं तो आप लोग को कोई भी प्रॉब्लम जो है आपको आपके बोर्ड एग्जाम में नहीं होगा। आज का वीडियो कैसा लगा कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताइए। और अगर आप अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं और इस वीडियो के नीचे अगर लाल रंग का सब्सक्राइब का बटन दिख रहा है तो उस पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। बगल में घंटी का निशान आएगा, उस पर क्लिक करके ऑल पर सेलेक्ट कर लीजिएगा ताकि आगे आने वाले सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। और इंटरमीडिएट बोर्ड एग्जाम के बेहतर तैयारी के लिए अगर आप अभी तक हमारे मोबाइल ऐप को डाउनलोड नहीं किए हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मोबाइल ऐप का लिंक मिल जाएगा, तो वहाँ से मोबाइल ऐप जो है जरूर जो है डाउनलोड कर लीजिएगा, जिस पर आपको इसका भी PDF जो है मिल जाएगा, तो वहाँ से आप लोग PDF भी डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिए और LGR Study Inter देखते रहिए।